कि बिस्मिल्लाहिरामारोहीम अस्सलाम अलेकुम डियर वीवर्स दिससर साउद और वाचिंग मैं यूट्यूब चैनल साउद सुलूशन आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए लेकर आया हूं सेकेंडेर मैथमेटिक्स चैप्टर नमर 6 इंटिग्रेशन का करांची और आज के वीडियो लेक्चर में हम सीखेंगे बेसिक रूल्स ऑफ इंटिग्रेशन आईए बेसिक रूल्स की जाने परते हैं पहला रूल आपको नजर आ रहा है इंटिग्रल साइन एक्स की पावर एंड डिए एक्स इसमकल तू Tetel B report भएए क्वान इंड प्लस वन प्लस सी फैसी कि ऐने इस नॉट एक्वल तो मार्स ओ यह जो रूल है यह हमारे पास बिस्वीर पावर रूल का लाता है यह क्या कहलाता है हमारे पस है पावर रूल कहलाता है अब इसकी एक्स्प्रेंशन देखते हैं यह जो चीज होती वेर साइन ओफ इंटीग्रेशन कहलाता है जिस चीज को हम इंटीग्रेट करने जा रहे हैं जिसी लाइक एक्सकी पावरेंड तो यह कहलाता है इंटीग्रेंट डि एक्स intelligence अपाटधा है में मॉंट आफ इंटीग्रेशन कहलाता है और सी आभ आग हो इंटीग्रेशन अब हम एक एक्ग्जेंपिल यहाँ पर दिस लोगराこの एक्जेंपिल के है कि आई फॉर इंडिकेशन है इंडिकल साइं एक स्क्राइड डी एक्स अब यहां पर खास बात प्रिकिवे के एक्स की पावर एंड जब भी हो तो एंड इस नॉट इक्वल टू माइनस वन होनी चाहिए माइनस वन नहीं होनी चाहिए चून होनी चाहिए इसकी रिजन में कोई भी पावर सपोस्ट करके एक एक्जैम्बर सॉल्व करा रहा हूं जैसे लाइक एक्स की पावर टू अब यहां पर क्या है कि जिस चीज को इंटीग्रेट करना है उसकी असल पावर एंड में एक का इजावा कर दूंगा यानि कि एड कर दूंगा उसी से डिवाइड कर सब्सक्राइड करूंगा एंड प्लस सी कॉंसें लगाने का रीजन यह होता है कि जब हम किसी भी फंक्शन को डिफ्रेंशेट करते हैं वहां पर कॉंसें टम जब भी आता है तो कॉंसेंट का होता है जीरो हो जाता है और हम इंटीग्रेशन बेसिकली तोर पर इसमें वह कॉंसेंट नंबर मौजूद था जिसका डेरिविटिव जीरो हो चुका है तो अब यहां पर क्या है वह कॉंसेंट हमें मालूम नहीं है इसलिए अपनी पास से हम सी लगा देते हैं और इसका नाम हमने देखा है कॉंसेंट इंटीडेशन अब इसको इसको नोट डाउन करें इसके बाद हम रीजन जानेंगे के एक्स की वैल्यू माइनिस वन क्यों नहीं होनी चाहिए तो अब मैं यहां पर आपको रीजन पेश कर रहा हूं कि तो यहां पर हैडिंग डाल दीजिए आप लोग रीजन की कि के एंट इस नॉट इक्वल टू माइनस वन अगर हम एक्स की वैल्यू मानिस वन यानि पावर रखते हैं और डी एक्स इसको इंटीग्रेट करते हैं तो क्या होगा अगर हम इसमें पावर रूल इस्तिमाल करते हैं जो असल पावर होगी इसमें एक का जाफा करेंगे एडिशन और उससे दिवाइड करेंगे तो यहां पर असल power क्या minus 1 है तो integrate करें x की power minus 1 plus 1 divide by minus 1 plus 1 and plus c अब देखें simplify करतें minus 1 plus 1 cancel minus 1 plus 1 cancel ऊपर x की power 0 हो जाएगी divide by 0 हो जाएगा plus c अब यह fraction form बन गई ऊपर numerator है नीचे denominator है denominator में अगर 0 आ जाता है तो वह infinity पे पहुंच जाता है और हम real numbers को डिस्स करें इसलिए यहां पर इस formula के अंदर n की कीमत minus 1 नहीं होनी चाहिए अगर वह minus 1 हो जाएगी तो फिर denominator में आ जाएगा 0 और वह infinity बन जाएगा इसलिए हम यह वाला प्रॉसेस नहीं करते हैं इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने सेकिंड रूल की जानिए सेकिंड रूल क्या कहता है अगर हमारे पास function इस तरीके का हो इसकी पावर एंड डि एकस यानी कि अब वेरिबल के साथ कोई नव कोई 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 कोउफिशन मोटिप्लाय में लिखा होगा जाएग तो आप इसकी इंडिकेशन कैसे करेंगे तो सबसे पहले rule के ताहित क्या करेंगे इसके coefficient को बाहिर निकालेंगे sign of indication से x की power n करेंगे dx अब इसकी power n में एक का जाफा करेंगे उससे डिवाइड करेंगे तो देखीएगा ax की power n plus 1 divided by n plus 1 n plus c इस rule की भी एक examples जो है solve कर लेते हैं जैसे एक्जेंपल है हमारे पास कि आई इंटिग्रेशन कि तू एक्स की power कि फो डी एक्स एक्स यहां पर वैरेबल है इसके साथ कोफिशन क्या मल्टीब लाएगर है तू तू को पहले integral sign से बाहर निकाले जीगा एक्स की power 4 and dx अब यह rule number 1 से match कर रहा है एक्स की power n से तो इसकी असल power में एक का अजाफा करेंगे उससे डिवाइट करेंगे तो यहां देखेगा 2 x की power 4 plus 1 divided by 4 plus 1 plus c तो final result होगा इसका i is equal to 2 x की power 4 plus 1 5 divided by 5 plus c यह आपका final result होगा इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने next rule की जानिब इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने next rule की जानिब अगर आपके पास इस तरीके से कोई टर्म लिखी भी आ रही है डी एक्स ऑनली तो डी डेरिवटिव का है और यह इंडिकल यह एक दूसरे के रिवर्स पॉस्टिस होते हैं एक दूसरे को कैंसल आउट कर देंगे क्या बचेगा एक्स बचेगा और प्लस सी कॉंस्ट्रेव लगा दीजिए और अगर आपको इस डी लिखा य तो डी से इंडिकल साइन के इसल य प्लस सी कर दीजिए अगर आपको इस डी टी ऑपरेटर है तो डी से इंडिकल साइन के इसल टी बचा प्लस सी कर दें अगर आपके पास डी ओफ थीटा है तो डी से इंडिकल साइन के इसल थीटा प्लस सी हो जाएगा इसके बाद d z लिखावाए तो d से integral sign cancel z plus c हो जाएगा तो जब भी हमारे पास इस तरीक से लिखावाएगा तो d से integral sign cancel out हो जाएगा और वहाँ पे बचेगा वो variable अप्लस c constant of indication लगा देंगे इस रूल को भी no down करीजिए अपने पास जादे तर हमारे पास basic rules यह तीन ही समाल होते हैं इसके अगर एक से जादा terms आ रही हो दो terms हैं तीन terms हैं तो यह चार terms हैं किसी सवाल में तो हम integral sign और यह जो element of integration होता है इसको multiply करके distribute कर देते हैं distribute करने के बाद वही rules को follow करते हैं और integration करते हैं अब next lecture में मैं इन तमाम rules को exercise number 6.1 के सवालात में apply करना सिखाऊंगा आपको जब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजीगा अपना बहुत ख्यायल लखिए चैनल को subscribe करना ना भूलेगा बैल आइकन के बटन भी प्रेस करें अपना बहुत ख्यायल लखें लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें Allah Hafiz